अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपके साथ gurda kaleji जो मटन की होती है उसकी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जैसे कि Bakra Eid अभी आने ही वाली है तो हम सब के घर पे आ, ये gurda kaleji की जो रेसिपी होती है वो अक्सर हम बनाए जा बनाते हैं। तो मैंने सोचा वही रेसिपी हम क्यों ना शेयर की जाए। तो चलिए हम इस रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। ये रेसिपी बहुत अच्छी बनती है और इसे आप पराठों के साथ और अक्सर लोग नान के साथ खाते हैं। मुझे भी ये नान के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो हम रेसिपी को जल्दी जल्दी से देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने गुर्दा ले लिया है वन के जी, वन कप टमाटो प्यूरी, वन कप मैंने जो कांदा होता है अनियन प्यूरी ले ली है और एक वन टेबल स्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट और छः से सात हरी मिर्ची है जो मैंने बीच में से कट कर ली है स्लिट में। यहाँ पर गुर्दे को मैंने हाफ़ एन आवर के लिए विनेगर के पानी में रख दिया था। धो के वापस पानी डाल के विनेगर का पानी में रखा था। इससे कलेजी बहुत अच्छी तरह से क्लीन हो जाती है और जो ब्लड वगैरह रहता है वो भी रिमूव हो जाता है। यहाँ पर मैंने कुछ गरम मसाले और पाउडर मसाले ले लिए जो हमें रेसिपी के लिए लगेंगे। ये जो नॉर्मल मसाले ही है। तो चलिए हम रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर एक मैंने वेसल ले लिया है, उसमें हम हाफ़ कप ऑयल डालेंगे। इसमें ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, अगर आप चाहो तो आप कम ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने सारे गरम मसाले जो लिए थे वो ऐड कर दिए। इस गरम मसालों को हमें थोड़ा सा अच्छी तरह से ऑयल में भून लेना है, मिक्स कर लेना है। और साथ ही में हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। ये आप ना इस फ्लेम को स्लो ही रखना, फास्ट फ्लेम पे मत करना इसे। जब हमारा अदरक लहसुन अच्छे से भून जाए ऑयल के साथ तो हम इसमें जो अनियन जो है उसकी प्यूरी ऐड कर देंगे और अनियन के पेस्ट को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, आप अच्छे से चलाते जाइए। अब आप मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे भून सकते हो। जैसे ही हमारे अनियन अच्छे से भून जाए हम इसमें हमारे gurda kaleji ऐड कर देंगे और इसे हमें हाई फ्लेम पे ही भून लेना है। कब तकरीबन आपको ट्वेंटी मिनट्स इसे अच्छी तरह से भून लेना, या आप इसकी लीड लगा के भी इसे रख सकते हो हाई फ्लेम पे, मीडियम टू हाई फ्लेम पे, तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए, इसे मैंने बीस से पच्चीस मिनट भूना है। अब इसमें हम टमाटो प्यूरी ऐड करेंगे और जितने भी हमारे पाउडर मसाले थे उसे ऐड कर देंगे।
और इसे भी हम मसालों की तरह साथ अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। जो मसालों की रॉ स्मेल है वो नहीं रहनी चाहिए, तो हमारे मसालों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना पड़ेगा। अब इसे हम लीड लगा के फिर से 20 से 25 मिनट पकाएंगे। 25 मिनट के बाद ये इस तरह से हो जाएगा। अभी भी इसमें काफ़ी पानी है, मसाले अच्छे से ब्लेंड हो गए हैं, लेकिन हमें पानी को सुखाना है, तो इसे हाई फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे और इसका पानी जो है उसे ड्राई कर लेंगे। अभी मैंने इसमें हरी मिर्ची ऐड कर ली है, साथ ही में मैं इसमें कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और साथ ही में 1 टेबलस्पून मैंने लेमन जूस ऐड किया है और इसे भी हम मिक्स करते जाएंगे और साथ ही में हम जो फ्लेम है वो हाई फ्लेम पे ही इसे पकाते जाएंगे। हमें इसका पानी और ड्राई करना है। तकरीबन 15 से 20 मिनट के बाद ये इस तरह से थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, क्योंकि मुझे ये ग्रेवी में चाहिए था। अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राई चाहिए तो आप, आपको इसे ढक्कन लगा के फिर पकाना पड़ेगा। मुझे यही वाली ग्रेवी चाहिए थी, तो इसलिए मैंने इतना इसमें रखा हुआ है। इसमें मैंने कोई पानी ऐड नहीं किया है। तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। और ये जो रेसिपी है ना, अगर आप नान के साथ खाओगे तो आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि इसका असली टेस्ट जो है वो नान के साथ आता है। आप रोटी, चपाती और राइस के साथ भी खा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो असली मज़ा है, अगर आप कहीं से भी अगर आप बना सकते हो नान को तो आप बना लेना, या अगर आपको कहीं पे मार्केट में मिल जाता है तो आप एक बार मेरे, मेरे कहने पर इसे ट्राई करना। ये बहुत डिलीशियस लगता है, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है नान के साथ। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि मेरे आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। और साथ ही मैं आप सबको Bakra Eid एडवांस में मुबारक। Thank you, अल्लाह हाफिज़।